जिले के चंडी थाना अंतरगत लालगंज इस्तिते MPC कोचिंग क्लासिस के संचालक मनीश कुमार को पेड़ से बांध कर उनकी जम कर पिटाई की गई उनकी उपर एक छात्रा को बगाने में सहयो करने का रोप लगा कर 12-15 लोगों ने उनकी जम कर दुनाई की गंभी रूप से जखमी मनीश को प्राथमी कुपचार के बाद जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया गे कोचिंग संचालक के साथ है करन ये यूवक को भी बदमाशों ने पीट-पीट कर गंभी रूप से जखमी कर दिया गे इस पूरे प्रकरन का वीडियो किसी ने सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया गे कोचिंग संचालक को 5-6 लोग स्थानिय महिला कॉलेज के पास बुला कर ले गाए और वहाँ पहले से मौझूद दर्जन भर यूवकों ने बिना कुछ कह सुने पिटाई शुरू कर दी गटना के संबंद में बताया गया है कि वीते मंगलवार को लालगंज से सटे एक गाउं की एक छात्रा अपने प्रेमी के साथ भाग गई शक के आधार पर कोचिंग संचालक के साथ रहने वाले एक यूवक पर था इस घटना से कोचिंग संचालक आक्रोशित है दोशियों के खिलाफ कानूनी का रिवाई की मांग की है बता देंकी धर्थरी के द्वारे का अभिगहा निवासी नितिशकुमार ने लालगंज में कोचिंग क्लास खोल रखी है नालंदा से पब्लिक नीउस टीवी के लिए महमद मामूद आलम की रिपोर्ट आपका नाल के हुआ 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 है